Hello friend, welcome to RRB math की 94। दोस्तों आज के वीडियो में आपको सिखाने वाला हूं गुणा करने की शानदार ट्रिक। दोस्तों बहुत ही लाजवाब तरीका है। दोस्तों अगर आप इस ट्रिक को अगर सीख जाते हैं तो आपका कैलकुलेशन बहुत ही फास्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे कुछ संख्याएं यहाँ पे हमने ले रखा है और इसी संख्याओं का गुणा हम बताएंगे। और ये ऐसी संख्याओं का गुणा जिनके इकाई के अंकों का योग 10 एवं दहाई के अंकों का जब समान हो तो ऐसी संख्याओं का हम गुणा देखिए बहुत ही आसान तरीका से बताएंगे। यहाँ पे सबसे पहले हम देखेंगे इकाई के अंकों का यहाँ पे योग 10 होगा। देखिए यहाँ पे 2 है, यहाँ पे 8 है, इन दोनों की इकाई का अंक क्या है, 10 है। इकाई का अंक क्या है, 10 है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे क्या करेंगे, 8 और 2 का गुणा कर लेंगे। तो 8 दूना के कितना हो गया, 16 हो गया। 8 और 2 का गुणा कर लेंगे, 8 दूना के 16 हो गया। और यहाँ पे दहाई का अंक क्या दे रखा है, 5 है, यहाँ पे, यहाँ पर भी 5 है और दोनों दहाई का अंक क्या है, समान है। हम क्या करेंगे, 5 में 1 जोड़ करके लिख देंगे, कितना हो गया, 6 हो गया। और 6 का हम 5 में गुणा कर देंगे, कितना हो गया, 30 हो गया। यहाँ पे 3016 दोस्तों आपका आंसर होगा। चलिए यहाँ पे अगला देखते हैं। यहाँ पर भी देखेंगे इकाई का अंक 8 है, दहाई का अंक 2 है, तो 8 और 2 जोड़ेंगे कितना होगा, 10 होगा। यहाँ पे इकाई का, इकाई के अंकों का योग कितना है, 10 है। तो इन दोनों का हम गुणा कर देंगे। पहले 8 और 2 का आपस में गुणा कर देंगे, 8 दूना के हो गया 16 और यहाँ पे 7 है, 7 से एक अधिक करके यहाँ पे लिखेंगे 7 और 1 8, 8 का 7 में गुणा कर देंगे, कितना हो जाएगा, 56 हो जाएगा। यहाँ पे हो जाएगा 56, आप गुणा करके देख सकते हैं। तो यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे देखिए इकाई का अंक 8 है और यहाँ पे इकाई का अंक 2 है, तो यहाँ पे 8 का 2 में गुणा कर लेंगे। जब आपको 88 गुणे 82 मिल जाए तो आप देखते ही उड़ा दोगे। 8 का सीधे 2 में गुणा कर देना, 8 दूना की हो गया 16 और 8 से एक अधिक ले लेना, कितना हो गया 9, 8 का 9 में गुणा कर देना, कितना हो जाएगा, 72 हो जाएगा, यानी 7216। दोस्तों बहुत ही लाजवाब ट्रिक है। और यहाँ पे देखिए अगले क्वेश्चन को हम करते हैं। यहाँ पे देखेंगे कितना है, ये 8 है और यहाँ पे 2 है। 8 और 2 का क्या कर देंगे, गुणा कर देंगे, तो 8 दूना के कितना हो गया, 16 हो गया। 8 दूना के 16 हो गया। और यहाँ पे दे रखा है 11, दहाई का अंक 11 है, यहाँ पर भी 11 है, दोनों समान है। तो 11 में हम क्या एक जोड़ करके लिखेंगे, कितना हो गया, 12 हो गया। 11 और 12 का गुणा कर देंगे, हो जाएगा 132। यहाँ पे हो जाएगा 132 हो जाएगा, यानी 13,216 हो जाएगा। अब अगला देखेंगे, यहाँ पे दे रखा है बारह एक सौ छब्बीस गुणे एक सौ चौबीस, तो यहाँ पर भी छः का चार में गुणा कर लेंगे, यहाँ पे क्या करेंगे, छः और चार का गुणा कर देंगे, छः चौके कितना हो गया, चौबीस हो गया, छः चौके चौबीस हो गया। यहाँ पे देखेंगे क्या है, बारह, यहाँ पर भी बारह है, यहाँ पे दोनों समान है। जब ऐसी संख्या मिले तो यहाँ पे बारह में एक जोड़ करके लिखना कितना हो गया, तेरह हो गया। और तेरह का हम बारह में गुणा करके लिख देंगे, जब तेरह का बारह में गुणा कर देंगे तो यहाँ पे आपका मिल जाएगा एक सौ छप्पन मिल जाएगा। और यही दोस्तों आपका राइट आंसर होगा। ठीक है, बहुत ही लाजवाब ट्रिक है दोस्तों। चलिए अब आगे भी कुछ ट्रिक हम आपको बताते हैं। अगला ट्रिक देखेंगे, जब 100 के आसपास की जब दो संख्याओं का गुणनफल जब रहे तो ऐसे क्वेश्चन को देखिए हम कैसे सॉल्व करेंगे। यहाँ पे देखेंगे 105 है गुणे 106 है, यह दोनों संख्याएं 100 के आसपास में है। तो यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे देखेंगे इकाई का अंक क्या है, 5 है, और यहाँ पे इकाई का अंक 6 है। तो यहाँ पे 5 और 6 का हम आपस में गुणा कर लेंगे तो 5 6 के कितना हो जाएगा, 30 होगा। तीस हम पूरा लिखेंगे। अब यहाँ पे टोटल कितना संख्या है, 105 है। 105 में इस 6 को जोड़ देंगे, 105 में 6 जोड़ देंगे, ये संख्याएं कितना हो जाएगा, 111 हो जाएगा। 111 होगा तो ये दोस्तों आपका राइट आंसर निकल के आ जाएगा। अब यहाँ पे देखेंगे ये अगला है 8 है और यहाँ पे 9 है, इकाई का अंक 8 और यहाँ पे 9 है, तो यहाँ पे दोनों का गुणा कर देंगे तो आठ नवा कितना हो जाएगा, बहत्तर हो जाएगा। आठ नवा बहत्तर। ये, ये जो ट्रिक जो लागू होगा यहाँ पे जब 100 के आसपास में जब संख्याएं दिया रहेगा तब, ठीक है। अब यहाँ पे देखें कितना 108 है और यहाँ पे 9 है, तो 108 में 9 जोड़ देंगे तो ये कितना हो जाएगा, 170 हो जाएगा, 170 हो जाएगा। ठीक है, अब उसी तरह यहाँ भी कर लेते हैं, दो का तीन में गुणा करेंगे तो यहाँ पे दो तिहाई छः, लेकिन छः यहाँ पे, यहाँ पे छः जब लिखेंगे तो इसमें इकाई का अंक एक ही बार मिल रहा है तो इसमें दहाई का अंक भी बैठा लेंगे। यहाँ पे जीरो, दहाई तक अंकों को हमको ले लेना है, तो दो तीन छः यहाँ पे जीरो छः लिख, लिखेंगे और एक सौ दो है और ये तीन, एक सौ दो में तीन जोड़ देंगे हो जाएगा आपका एक सौ पाँच, एक सौ पाँच हो जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे देखेंगे चार का सात में गुणा कर देंगे, चार सते अट्ठाईस, और यहाँ पे एक सौ चार है और सात, एक सौ चार में सात जोड़ेंगे तो कितना होगा, एक सौ ग्यारह हो जाएगा, एक सौ ग्यारह होगा। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे भी कुछ ट्रिक हम देख लेते हैं। तो देख रहे हैं ना दोस्तों कितना कितना यहाँ पे फास्ट बन रहा है। तो अगर ये जान जाएंगे तो आप इससे भी फास्ट करने लगेंगे, आपका कैलकुलेशन बहुत ही फास्ट हो जाएगा और बिना पेन उठाए यानी देखते ही आप इसका कैलकुलेशन एग्जाम में कर दोगे। ठीक है, एग्जाम में दोस्तों कैलकुलेशन अगर आप कर लेते हैं तो आपको एग्जाम क्रैक करना बहुत ही आसान हो जाएगा और कैलकुलेशन ही एग्जाम में आपको फंसाता है। ठीक है, तो चलिए आगे भी हम कुछ ट्रिक को आपको बता देते हैं।
इसमें आपको वर्गों की संख्या पता करना है कि इसमें वर्गों की संख्या क्या होगी। तो यहाँ पे देखेंगे ये वाली जो लाइन है इसको हम पंक्ति कहते हैं, यानी रो कहते हैं। क्या कहते हैं? रो कहते हैं, यानी पंक्ति कहते हैं, ठीक है। और इस वाली लाइन को यहाँ इस लाइन को कहते हैं हम कॉलम कहते हैं। क्या कहते हैं? कॉलम कहते हैं, इसको हम कॉलम कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे पहले रो कितना है, तो यहाँ पे एक दो तीन चार, कितना रो है, तो यहाँ पे है आपका चार, चार रो है। और यहाँ पे कॉलम देखेंगे कितना है, तो एक दो तीन, कॉलम कितना है? तीन है। यहाँ पे तीन कॉलम है, तीन कॉलम है, ठीक। ये हमको रो और पंक्ति पता हो गया। अब यहाँ से देखेंगे क्या करेंगे, यहाँ पे देखिए रो दिया है चार, तो हम यहाँ पे चार लिख लेंगे। कॉलम दिया है तीन, तो यहाँ पे गुणे तीन करके लिख देंगे। अब ठीक यहाँ पे तीन दिया है तो यहाँ पे तीन तीन लिख लेंगे और यहाँ पे क्या लिखेंगे, दो लिखेंगे, एक कम करके लिखते जाएंगे। यहाँ पे चार है तो तीन, इसके बाद यहाँ पे दो और यहाँ पे क्या लिखेंगे, एक लिख देंगे। अब सबका गुणा कर देंगे, चार तिहाई बारह हो गया, यहाँ पे तीन दूना के छः और दो एक कम दो, ठीक है। अब ये सबको जोड़ देंगे, बारह और छः अट्ठारह, अट्ठारह और दो बीस हो गया। यानी कुल कितने यहाँ पे वर्ग होंगे, तो इसमें जो टोटल वर्गों की संख्या होगी कितना होगा, बीस होगा। बीस आपका राइट आंसर है। करना कुछ नहीं है, एक बार फिर से देख लीजिए। यहाँ पे सबसे पहले क्या रो गिनेंगे कितना है, तो एक दो तीन चार, यहाँ पे चार रो है तो चार, पंक यहाँ पे कॉलम कितना है तो तीन कॉलम है तो यहाँ पे तीन लिख देंगे। अब यहाँ पे देखेंगे रो कितना है तो यहाँ पे चार, पंक्ति कितना है तीन है। देखिए पंक्ति यहाँ पे तीन है तो चार तीन और तीन में से एक घटा देंगे, यहाँ पे दो हो गया। उसी प्रकार यहाँ भी गुणे करके यहाँ पे पंक्ति तीन था, आ, कॉलम यहाँ पे तीन था तो यहाँ पे तीन, यहाँ पे दो, यहाँ पे एक, यानी एक एक घटते जाएगा। यहाँ पे एक एक घटा के लिख रहे हैं, यहाँ पे भी एक एक घटा करके लिख रहे हैं। तो यहाँ पे गुणा करने पे इतना आया, यहाँ पे जोड़े कितना हो गया, बीस हो गया। अब यहाँ पे देखेंगे जब आपको रो और कॉलम आपको बराबर मिले, रो और कॉलम समान मिले, यहाँ पे देखेंगे रो कितना है एक दो तीन चार, यहाँ पे देखेंगे कॉलम कितना है तो एक दो तीन चार, चार रो है और चार कॉलम है। तो ऐसे क्वेश्चन को हम कैसे लगाएंगे, तो यहाँ पे क्या करेंगे, पहले हम एक का स्क्वायर करेंगे, फिर इसके बाद दो का स्क्वायर करेंगे, फिर तीन का स्क्वायर करेंगे और चार का स्क्वायर करेंगे। यहाँ पे चार है, यहाँ पे एक दो तीन चार है, यहाँ पे चार, यहाँ पे चार कॉलम है और चार रो है, तो यहाँ पे चार बार ऐसे लिख करके एक प्लस दो प्लस तीन प्लस चार इसके स्क्वायर चढ़ा देंगे। अब इसका अगर हम स्क्वायर करेंगे तो एक होगा, इसका स्क्वायर चार होगा, इसका स्क्वायर नौ होगा, इसका स्क्वायर सोलह होगा। सबको जोड़ देंगे तो चार एक पाँच हो गया, चार एक पाँच हो गया और यहाँ पे सोलह नौ पच्चीस, पच्चीस और पाँच कितना हो गया, तीस हो गया। तीस आपका दोस्तों राइट आंसर होगा।
ठीक है, तो ये था दोस्तों आज का हमारा इतना ट्रिक। तो दोस्तों बताइए वीडियो कैसा लगा, हमारे कमेंट सेशन में बताइए। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। धन्यवाद।